अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर फोर की, which is about the gases. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोगों ने जो प्रीवियस वीडियो में आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस दिए, तो पहले हम लोग उनको सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, what is the dipole moment of the distance from the unit positive charge of 0.917 angstrom. हाँ, अब क्वेश्चन में देखा जाए तो हम लोगों ने डाइपोल मोमेंट फाइंड करना है, ठीक है, एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज का, ठीक है, जिसका डिस्टेंस जो है वो 0.917 एंगस्ट्रॉन है। तो इसको हम लोग देख लेते हैं। अब जो उन्होंने हमें चार्ज दिया हुआ है, ठीक है, क्यू, वो हमारे पास है तकरीबन वन कूलम के इक्वल है। ये हमारे पास बन जाता है वन पॉइंट सिक्स मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम्स, ठीक हो गया। हमें उन्होंने डिस्टेंस दिया हुआ है, ठीक है, और zero point nine one seven angstrom उन्होंने दिया हुआ है। And we know that one angstrom is equal to ten power minus ten metre. तो ये हमारे पास बन जाएगा जो डिस्टेंस है zero point nine one seven multiply ten की पावर माइनस टेन। अब हमारे पास जो डाइपोल मोमेंट का जो फार्मूला है वो बनता है हमारे पास dipole moment is equal to charge multiply with distance, ठीक है। वैल्यू पुट कर लेंगे, हमारे पास बन जाएगा one point six seven multiply ten की पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है, मल्टीप्लाई zero point nine one seven multiply ten की पावर माइनस टेन। अब इस तरह की जब कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं तो आप लोगों ने जो है वो इसको अपने लिए आसान करना होता है। आप लोग जी पावर्स वाली वैल्यूज़ को एक साथ कर लें और दूसरे को एक साथ कर लें। हम लोग इसको लिख सकते हैं one point six seven multiply with zero point nine one seven multiply with ten की पावर माइनस नाइनटीन माइनस टेन। ये हमारे पास अंदाज़न बनता है वन पॉइंट फोर सेवन, ठीक है। आप लोग इसको मल्टीप्लाई कर लें, मल्टीप्लाई टेन की पावर ये कितना बन जाएगा, माइनस माइनस प्लस होता है लेकिन साइन लेगा माइनस का, तो ये माइनस ट्वेंटी नाइन कूलम मीटर आ जाएगा, ठीक है। अब ये हमारे पास कूलम मीटर में आंसर तो आ गया है, ठीक है। अगर MCQs में यूनिट्स कूलम मीटर्स में दिए हैं तो फिर आप लोग तो इस ऑप्शन को सिलेक्ट करोगे, अदरवाइज़ आप लोग इसको क्या करोगे, आप लोग इसको डायपोल मोमेंट का जो यूनिट है डिबाई उसमें कन्वर्ट करोगे। उसमें कन्वर्ट किस तरह करते हैं, हमें पता है कि वन डिबाई हमारे पास इक्वल होता है three point three four multiply ten की पावर माइनस थर्टी ठीक है, तो हम लोग फिर क्या करेंगे, इस चीज़ को 1.47 मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस ट्वेंटी नाइन को क्या कर लेंगे, डिवाइड करेंगे 3.34 मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस थर्टी के साथ। हाँ, अब लोग हम लोग उस तरह से कर लेंगे, पावर्स को एक साथ कर लेंगे, 1.47 मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस ट्वेंटी नाइन और ये माइनस थर्टी ऊपर जाएगा तो ये प्लस थर्टी हो जाएगा, ठीक है, और बाकी नीचे उसी तरह से 3.34, 1.47 डिवाइडेड बाय 3.34 मल्टीप्लाई टेन की पावर ये बन जाता है प्लस माइनस माइनस लेकिन साइन लग गया प्लस का, माइनस होगा तो वन प्लस वन, तो ये हमारे पास बनता है 1.47 डिवाइडेड बाय 3.34। आप लोग इनको डिवाइड कर लो, ये राउंड अबाउट बनेगा 4.40 डी बाई, ये हमारे पास आंसर है। अब हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं। Option B is correct. Question number two, how many unpaired electrons are there in <clears throat> molecule of NH3। तो इसमें देखा जाए तो हमारे पास ये जो एन एच थ्री है इसमें हमारे पास सारे इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं। सो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हमारे पास क्या होंगे, ज़ीरो होंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, select the correct order of ionic behaviour. तो हम लोगों ने बात की थी कि हमारे पास ये जो आयोनिक बिहेवियर होता है इसका डायरेक्ट रिलेशन होता है विद इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के साथ। तो इस रिलेशन को यूज़ करते हुए आप लोगों ने इन ऑप्शंस में से सेलेक्ट करना है। हाँ, तो अभी हम लोग अपने चैप्टर की तरफ चलते हैं। तो चैप्टर में जाने से पहले हम लोग सिलेबस को देख लेते हैं। हमारे पास ये कुछ टॉपिक्स हैं, सिर्फ हम लोग इस वीडियो में सिर्फ इन्हीं टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, ठीक है। बाद में जब PMC जो है वो न्यू सिलेबस इशू करेगी, अगर कोई टॉपिक जो है वो उन्होंने ऐड किया तो हम लोग बाद में उसको भी एक्सप्लेन कर लेंगे। फ़िलहाल तक अभी हमारे पास सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो सिलेबस है हम लोग उसी को फॉलो करेंगे। तो इसके अकॉर्डिंगली हम लोग सिर्फ और सिर्फ इन्हीं टॉपिक्स को जो है वो एक्सप्लेन करेंगे। तो बगैर टाइम वेस्ट के हम लोग अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो हमारे पास पहला जो पॉइंट है ये लिखा हुआ है कि the word gas is derived from, तो ये वर्ड आप लोगों ने जहन में रख लेना है। सेकंड थिंग इज दैट कि हमारे पास गैसेस जो मूवमेंट करती हैं उनको हम लोग ब्राउनियन मूवमेंट्स कहते हैं, ठीक है। ये लिखा हुआ है कि गैसेस की मूवमेंट्स को हम लोग ब्राउनियन मूवमेंट्स कहते हैं, और ये किसने बताया था, रॉबर्ट ब्राउन ने बताया था एटीन ट्वेंटी सेवन में। ब्राउनियन मूवमेंट्स आप लोगों ने जहन में रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है, when diffusion take place between the liquid and gases then it is known as litmate mixing, ठीक है। ये पॉइंट भी आप लोगों ने जहन में रखना है कि जब हम लोग लिक्विड और गैस को मिक्स करते हैं तो उसको क्या कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी में कहते हैं कि first postulated by the Daniel, आप लोगों को ये पता होना चाहिए हमारे पास ये पोस्टुलेटेड किसने की थी, फर्स्ट प्रपोज्ड किसने की थी, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है।
और काइनेटिक इक्वेशन किसने डिराइव की थी ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, जो कि ये लिखा हुआ है। फर्दर हम लोग काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर एक पॉइंट है जो आप लोगों को पता होना चाहिए कि collisions among the molecules are perfectly elastic collision होती है, ठीक है। मॉलिक्यूल्स के दरमियान जो कोलिजन होती है उसको हम वो परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होती है। The total kinetic energy remains constant. इसके अलावा आप लोगों को एक और चीज़ याद रखनी चाहिए कि हमारे पास काइनेटिक एनर्जी का टेम्परेचर के साथ डायरेक्ट रिलेशन होता है। हाँ, इसके अलावा बिल्कुल लास्ट पर हमारे पास यहाँ पर उन्होंने इक्वेशन दी हुई है, ठीक है, pressure of an ideal gas. तो वो आप लोगों के जहन में होना चाहिए, P V is equal to one over two M N C square. What is M? M हमारे पास यहाँ पर मैस है, पी प्रेशर है, वी वॉल्यूम है, एम मैस है, एन जो है वो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं, और सी हमारे पास क्या है, स्पीड ऑफ लाइट है या वेलोसिटी ऑफ लाइट है। अब यहाँ से हम लोग क्या डिड्यूस कर सकते हैं वो हम लोग देखते हैं। हमारे पास जो इक्वेशन थी वो थी P V is equal to one over three, ठीक है, एम एन सी स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग क्या कह सकते हैं कि हमारे पास प्रेशर का मैस के साथ डायरेक्ट रिलेशन है, प्रेशर का number of particles of gas के साथ डायरेक्ट रिलेशन है, प्रेशर का वॉल्यूम के साथ इन्वर्स रिलेशन है। अगर क्वेश्चन आए कि दो पार्टिकल्स हैं या दो मासेज हैं या दो बॉडीज़ हैं जिनका मास है, एक का एम वन है एक का एम टू है, एम वन हमारे पास ग्रेटर है एम टू से, तो प्रेशर किसका ज़्यादा होगा? ऑब्वियसली हमारे पास किसका प्रेशर, हमारे पास प्रेशर टू से ज़्यादा होगा। तो इस तरह से MCQs आ जाते हैं, ठीक है। आप लोग अपने रिलेशंस को इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखना है। हाँ, नेक्स्ट है हमारे पास motion of the particles of the gases. तो हमारे पास ये फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है कि हमारे पास ये जो गैसेज होती हैं are always in the state of haphazard motions, ठीक है। अब हमारे पास तीन तरह की मोशन है, translatory motion, rotatory motion and vibrational motion, ठीक है। जो हमारे पास मोनोटॉमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हमारे पास ट्रांसलेटरी मोशन जो है वो करते हैं, ठीक है। जो डाई और पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हमारे पास कौन सी मोशन करते हैं, वो ट्रांसलेटरी भी करते हैं, रोटेटरी भी करते हैं, वाइब्रेटरी मोशन भी करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देख लेते हैं कि हमारे पास ये जो ट्रांसलेशनल मोशन होती है या ट्रांसलेटरी मोशन जो होती है ये जो है due to the motion in all the direction, ठीक है। जो हमारे पास रोटेशनल मोशन होती है due to the angular momentum की वजह से होती है। ये ये तीन चार पॉइंट्स हैं जो कि आप लोगों ने ध्यान में रखने हैं। मोनोटॉमिक मॉलिक्यूल सिर्फ और सिर्फ ट्रांसलेशनल जो है वो मोशन जो है वो शो करते हैं, डाई और पोली वाले ये तीनों मोशन शो करते हैं। ट्रांसलेशन मोशन हमारे पास ये पार्टिकल की मूवमेंट्स जब ऑल डायरेक्शन में होती है तो ये उस वजह से होती है, जब वो एंगुलर मोमेंटम की वजह से मूव करते हैं तो उनको हम लोग रोटेशनल मोशन कहते हैं, बस दैट इज़ इट। नेक्स्ट है हमारे पास absolute temperature on the basis of Charles law. तो यहाँ पर फर्स्ट थिंग इज दैट कि आप लोगों को चार्ल्स लॉ की स्टेटमेंट का पता हो। सेकंड थिंग इज दैट कि यहाँ पर एक पॉइंट गिवन है कि स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है स्केल का, वो है minus two seventy three point one five centigrade, ठीक है। अच्छा, चार्ल्स स्केल जो है वो स्टार्ट होता है ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से, और यहाँ पे कुछ रिलेशंस हैं कि हम लोग केल्विन स्केल को सेल्सियस में कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये रिलेशंस जो हैं ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। केल्विन को, सॉरी, सेल्सियस को केल्विन में कैसे करेंगे और केल्विन को सेल्सियस में कैसे करेंगे, अक्सर यहाँ से एमसीक्यू आ जाता है।
नेक्स्ट है हमारे पास relation between the kinetic energy and temperature. तो हमने पहले ही बात की थी कि हमारे पास इनके दरमियान डायरेक्ट रिलेशन है। अगर हम लोग टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं तो हमारे पास काइनेटिक एनर्जी जो है वो इंक्रीज़ होती है एंड वाइस वर्सा। नेक्स्ट है हमारे पास प्रेशर के डिफरेंट यूनिट्स हैं, तो ये आप लोगों ने देख लेना है। One pascal is equal to newton per metre square, और बाकी भी यहाँ पर बहुत से यूनिट्स के हैं, तो ये भी आप लोगों ने देख लेने हैं। वन जूल किसके इक्वल होता है, ठीक है, वन कैलोरीज किसके इक्वल होता है, तो ये चीज़ आप लोगों ने देख लेनी है। अक्सर यहाँ से MCQ आ जाता है, अगर MCQ ना भी आए तो अक्सर वो न्यूमेरिकल इस टाइप का दे देते हैं कि हम लोगों ने कन्वर्जेंस करनी होती हैं, तो ये उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये आप लोगों ने बिल्कुल फिंगर टिप्स पर जो है वो याद कर लेने हैं। नेक्स्ट है हमारे पास effect of change in temperature on the volume of the gas. Charles law की बात कर रहा है, जो कि हम पता है कि हमारे पास प्रेशर ऑफ द गैस हमारे पास टेम्परेचर के साथ उसका डायरेक्ट रिलेशन है। ये स्टेटमेंट आप लोग पढ़ लें। अच्छा, यहाँ पर चार्ल्स लॉ में आप लोगों ने एक चीज़ याद रखनी कि हमारे पास इसका ग्राफ जो होता है वो स्ट्रेट ग्राफ होता है, ठीक है, जबकि बॉयल्स लॉ की हमने यहाँ पर बात की है कि इसका ग्राफ जो है वो हाइपरबोला होता है, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान में रखनी है, अक्सर यहाँ से MCQ आ जाता है। फर्दर मोर कहता है कि constant pressure line is called as isobar. यहाँ पर उसने बोला है कि इस कर्व को आइसोथर्म कहते हैं। ये चीज़ आप लोगों के जहन में होनी चाहिए। अब अक्सर स्टूडेंट्स को जो है बॉयल्स लॉ और चार्ल्स में डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा मुश्किल होता है, या वो उनको याद होता है लेकिन एग्जामिनेशन में वो भूल जाते हैं। तो आप लोग एक चीज़ से याद रखो, एक स्टेटमेंट याद रखो कि Boyle was a V I P person. V I P stand for volume is inversely proportional to pressure, ठीक है, और बाकी जो पीछे जो टेम्परेचर के साथ रिलेशन बचेगा तो वो चार्ल्स लॉ का होगा, ठीक है। Boyle's was a V I P person. अब यहाँ पर डिफरेंट जो है वो किस्म के जो है वो क्वेश्चन जो है वो आ जाते हैं पेपर्स के अंदर अक्सर, ठीक है। अब हमें तो पता है कि हमारे पास वॉल्यूम का प्रेशर के साथ इन्वर्स रिलेशन है और वॉल्यूम का टेम्परेचर के साथ जो है वो डायरेक्ट रिलेशन है, ठीक है। अब वहाँ पर उन्होंने दो वॉल्यूम्स दिए होते हैं, ठीक है, और उन्होंने जो है वो प्रेशर भी दो दिए होते हैं या एक प्रेशर दिए होते हैं दूसरा फाइंड करना होता है। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं इस इक्वेशन को कि V one over V two is equal to P two divide by P one. क्यों? क्योंकि हमारे पास वी हमारे पास पी के साथ उसका इन्वर्स रिलेशन है। और इस इक्वेशन को हम लोग किस तरह से लिख सकते हैं, V one over V two is equal to T one over T two. क्यों? क्योंकि हमारे पास वॉल्यूम का टेम्परेचर के साथ डायरेक्ट रिलेशन है। अब यहाँ पर आप लोगों को वी वन गिवन हो, वी टू भी गिवन हो, पी वन भी गिवन हो, पी टू हम लोग इजीली फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। किस तरह से पी टू हमारे पास बन जाएगा V one over V two multiply P one के साथ, ठीक है। अब यहाँ पर इस सीन में हमारे पास अगर वो टी टू का बोलें कि टी टू फाइंड करें तो हम लोग क्या करेंगे, V one over V two multiply by T one is equal to T two. तो इन दिस एंड that में हम लोग इक्वेशंस को अरेंज कर कर जो है हम लोग आंसर को निकाल सकते हैं। लेकिन उसके लिए आप लोगों को ये रिलेशन मस्ट पता हो कि Boyle was a V I P person, यानी कि volume is inversely proportional to pressure.
नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास एब्सोल्यूट ज़ीरो का है, तो यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ पता हो कि हमारे पास माइनस टू सेवेंटी थ्री डिग्री पर जो वॉल्यूम होता है गैस का वो हमारे पास ज़ीरो के इक्वल हो जाता है, ठीक है। सेकंड थिंग इज़ दैट कि एब्सोल्यूट ज़ीरो की डेफिनेशन का आप लोगों को पता चाहिए, तो ये आप लोगों ने यहाँ से रीड कर लेनी है। ये उसने वही लिखा कि minus two seventy three point one five degree हमारे पास ज़ीरो केल्विन के इक्वल होती है, ठीक है। ये भी आप लोगों के ध्यान में मस्ट होना चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास है एवोगेड्रोस लॉ, ठीक है। यहाँ पर पहली चीज़ तो ये कि हमारे पास ये एवोगेड्रो ने जो है वो इसको प्रपोज किया था और इसको कंफर्म किसने किया था, जोसेफ लिस्टमिथ, इस तरह से कुछ नाम है, ये आप लोगों ने जहन में रख लेना है। अच्छा, इसका रिलेशन क्या है हमारे पास, V is directly proportional to N, N stand for number of moles. अब हम लोगों ने बात की कि हमारे पास वी हमारे पास है, इसका एन के साथ डायरेक्ट रिलेशन है, N stand for number of moles, ठीक है। तो अब एग्जामिनर आप लोगों से डायरेक्ट ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा, अब वो पूछेगा कि हमारे पास अगर <clears throat> हमारे पास इसको हम लोग किस तरह लिख सकते हैं इस इक्वेशन को, V one over V two is equal to N one over N two, क्योंकि डायरेक्ट रिलेशन है। <clears throat> अब यहाँ से वो हम लोगों को जो है वो बोले कि आप लोग वी टू फाइंड करो, तो हम लोग किस तरह फाइंड करेंगे, <clears throat> जस्ट इक्वेशन को जो है वो री अरेंज कर लेंगे वी टू के लिए। हमारे पास ये बन जाएगा one over V two is equal to N one divide by N two, और ये इधर मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो हमारे पास वी वन इक्वेशन को जो है वो हम लोग उलट करेंगे तो हमारे पास V two is equal to N two V one divide by N one. In this and that में हम लोग इसको फाइंड कर सकते हैं। <clears throat> या वो आप लोगों से इस तरह भी क्वेश्चन पूछता कह सकता है कि हमारे पास अगर एक दो पार्टिकल्स हैं, ठीक है, ए एंड बी, ठीक है, एक का एन वन है और एक का एन टू है, जो एन वन है वो ग्रेटर है एन टू से, ठीक है, तो आप लोगों से पूछ सकते हैं कि प्रेशर किसका ज़्यादा होगा या वॉल्यूम सॉरी किसका ज़्यादा होगा। तो वॉल्यूम ऑब्वियसली हमारे पास एन वन का वॉल्यूम जो है वो ज़्यादा होगा एन टू से, वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू से ज़्यादा होगा। हाँ, एक और पॉइंट आप लोग जहन में रख लें कि हमारे पास जो स्टैंडर्ड टेम्परेचर था वो हमारे पास ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है और हमारे पास जो प्रेशर होता है वो वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, वन ए टी एम होता है। स्टैंडर्ड टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री होता है और स्टैंडर्ड प्रेशर वन ए टी एम होता है। हाँ, नेक्स्ट हमारे पास लास्ट टॉपिक जो है वो है जनरल गैस इक्वेशन, ठीक है। अब यहाँ पर पहली चीज़ तो ये कि हमारे पास ये तीन लास्ट से मिलकर बना होता है, वो आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। Boyle, Charles and Avogadro's laws मिलकर बना होता है, ठीक है। सेकंड थिंग इज़ दैट कि यहाँ पर ऐसा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, जस्ट आप लोगों को इसका फाइनल रिलेशन पता हो। And second thing is that यहाँ पर कुछ रिलेशंस उन्होंने फाइंड की है मॉलिक्यूलर मास के साथ, ठीक है, डेंसिटी का रिलेशन उन्होंने जो है वो डिराइव किया, और फर्दर यहाँ पर कुछ यूनिट्स हैं प्रेशर के, टेम्परेचर्स के, वॉल्यूम्स के, तो वो आप लोगों को मस्ट पता होने चाहिए, ठीक है।
इनको आप लोग फिंगर टिप्स पर याद रख लो। अक्सर ये एज इट इज़ डायरेक्ट भी पूछे जा सकते हैं और अक्सर ये न्यूमेरिकल्स में भी यूज़ होकर आते हैं, फिर हम लोगों को वहाँ पर कन्वर्जेंस नहीं आ रही होती और हमारा आंसर जो है वो हमारे पास नहीं आ रहा होता। तो आप लोग इन चीज़ों को फिंगर टिप्स पर याद कर लो, ठीक है। बहुत ईजी है, जब आप लोग इनको एक दो मरतबा रिवाइज़ करोगे तो इंशाल्लाह ये ईजिली आप लोगों के जहन में बैठ जाएंगे। बाकी जो इनके रिलेशन है जनरल गैस इक्वेशन का जो फाइनल रिजल्ट है P V is equal to N R T, उससे फिर हम लोगों ने ये डेंसिटी का रिलेशन निकाल, सॉरी मैं, मैं इसका हाँ मॉलिक्यूलर मास का रिलेशन निकालना है, डेंसिटी का रिलेशन निकालना है, तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ताकि अगर आप में आपको एग्ज़ाम में अगर ये डायरेक्ट रिलेशन भूल जाए तो आप लोग कम से कम वहाँ पर डिराइव कर सको इसको। तो आप लोगों ने जो है वो ये जहन में रख लेने हैं। अगर आप लोगों को एज इट इज़ याद होता है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज़ आप लोगों को डिराइव करना आता हो। वैसे इसकी डेरिवेशन कोई इतनी लंबी चौड़ी नहीं है, जस्ट थोड़ी सी डेरिवेशन है, दो तीन स्टेप्स हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को मस्ट पता होना चाहिए। और इसके अलावा फर्दर लाजमी नहीं है कि वो आप लोगों से डायरेक्ट इस तरह से पूछे, वो आप लोगों को कंफ्यूज करके डिफरेंट क्वेश्चंस बनाकर, डिफरेंट स्टेटमेंट जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी बनाकर पूछ सकते हैं। तो इन पर हम लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर पहला रिलेशन आप लोग याद रख लेंगे हमारे पास बॉयल लॉ का, ठीक है, कि volume is inversely proportional to pressure, volume is directly proportional to temperature, this is a Charles law, and volume is directly proportional to number of moles. ये आप लोगों को रिलेशंस पता होना चाहिए। इसके अलावा फर्दर जनरल गैस इक्वेशन का फाइनल रिजल्ट हमारे पास आता है P V is equal to N R T. तो अब यहाँ से इसका इसको भी आप लोग जो है लिख सकते हैं कि हमारे पास प्रेशर का जो है वो नंबर ऑफ मोल्स के साथ डायरेक्ट रिलेशन है, ठीक है, वॉल्यूम का भी नंबर ऑफ मोल्स के साथ डायरेक्ट रिलेशन है, ठीक है, आर तो कांस्टेंट होता है। तो यहाँ से हम लोग ये भी लिख सकते हैं कि ये जो प्रेशर है, सॉरी वॉल्यूम जो है, इसका टी के साथ डायरेक्ट रिलेशन बन सकता है, जो कि हम लोगों ने यहाँ पर भी बात की है। फर्दर मोर ये कि अब इस इक्वेशन में से जो है वो अब आप लोगों से क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि हमारे पास अगर <clears throat> एन वन गिवन हो, टी वन गिवन हो, एन टू भी गिवन हो, टी टू भी गिवन हो, पी वन भी गिवन हो, तो वो आप लोगों को बोले कि आप लोगों ने पी टू फाइंड करो, तो हम लोग इस इक्वेशन को अरेंज कर सकते हैं, ठीक है, इसके लिए। अब जैसे कि हमें पता है कि हमारे पास जनरल गैस इक्वेशन की फाइनल इक्वेशन हमारे पास है P V is equal to N R T है, ठीक है। ये हमारे पास है, हमारे पास क्या है, ये मोल्स हैं। मोल्स का हमारा फार्मूला पता है, moles equal to number of moles equal to mass in gram divide by molar mass, ठीक है। बाकी इक्वेशन उस तरह से आ जाएगी। हमने मोलर मास के लिए इक्वेशन निकालनी है तो हम लोग इसके लिए इक्वेशन निकाल लेंगे, ठीक है। ये हमारे पास बन जाएगी P V M is equal to W R T, W mass in gram है, ठीक है। अब हम लोगों ने इसके लिए इक्वेशन निकालनी है तो हमारे पास बन जाएगा M is equal to W R T divided by P V. ये हमारे पास क्या है, मोलर मैस की इक्वेशन आ गई, ठीक है। तो अगर आप लोगों के पेपर में ये इक्वेशन भूल जाए तो आप लोग इजीली यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम लोगों ने एक रिलेशन ये भी निकाला कि हमारे पास मोलर मैस का टेम्परेचर के साथ डायरेक्ट रिलेशन है और इसका प्रेशर और वॉल्यूम के साथ इसका इन्वर्स रिलेशन है, ये भी आप लोगों ने जहन में रखना है। अब फर्दर मोर दैट ये कि दोबारा हम लोग इसी इक्वेशन की तरफ आते हैं, P V equal to N R T की तरफ, जो कि है देखें P V is equal to N R T, ठीक है। ये हमने बात की थी कि ये मोल्स है, this is equal to mass in gram divide by molar mass, बाकी इक्वेशन इस तरह से आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से हम लोगों ने डेंसिटी का फार्मूला निकालना है, ठीक है। और डेंसिटी में पता है कि मैस पर यूनिट वॉल्यूम होता है, तो हम इस वॉल्यूम को इधर ले आएंगे और इस एम को उधर ले आएंगे। हमारे पास ये बन जाएगा P M is equal to mass over volume R T, और उसका हम पता है कि ये हमारे पास वॉल्यूम के इक्वल होता है ना, सो हम लोग इसको लिख सकते हैं P M is equal to sorry density, density के इक्वल होता है डी आर टी। तो हम लोग यहाँ से डेंसिटी का रिलेशन निकाल सकते हैं, density is equal to P M divide by R T, ठीक है। तो ये हमारे पास डेंसिटी का रिलेशन आ गया। अब यहाँ से हम लोग रिलेशंस निकाल लेते हैं कि हमारे पास डेंसिटी का प्रेशर के साथ डायरेक्ट रिलेशन होता है, डेंसिटी का मैस के साथ भी डायरेक्ट रिलेशन होता है, डेंसिटी का टेम्परेचर के साथ इसका इन्वर्स रिलेशन होगा। तो इस तरह से आप लोगों ने क्रिटिकली तो सोचना होता है, क्योंकि लाजमी नहीं कि डायरेक्ट आप लोगों से एग्जाम में वो क्वेश्चन कर ले, ठीक है। हाँ अच्छा, यहाँ पर एक पॉइंट है कि हमारे पास properties of liquefied helium below 2.17 kelvin, तो 2.17 केल्विन से नीचे जब हम लोग हीलियम को लेकर जाते हैं तो हमारे पास उसकी विस्कोसिटी ज़ीरो हो जाती है और उसके पास ये एबिलिटी होती है कि वो जो है वो वॉल ऑफ वेसल के साथ जो है वो क्लाइंब करे। तो ये पॉइंट भी था एक इम्पोर्टेंट जो कि आप लोग अपने जहन में रख लें कि हमारे पास हीलियम की विस्कोसिटी ज़ीरो कौन से टेम्परेचर पर होती है, तो ये आप लोगों ने जहन में रख लेना, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन है जो कि आप लोगों ने सॉल्व करने हैं। क्वेश्चन नंबर वन है आप लोगों ने 96 सेल्सियस को केल्विन पर कन्वर्ट करना है और क्वेश्चन नंबर टू में आप लोगों ने 10 केल्विन को सेल्सियस में कन्वर्ट करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है choose the inert gas, helium, neon, argon या जीनॉन। क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव न्यूमेरिकल्स हैं, तो इनको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें और इनको जो है वो सॉल्व कर लें।
सिलेबस में चैप्टर नंबर फोर के जस्ट यही टॉपिक्स है जो कि हम लोगों ने एक्सप्लेन कर लिए हैं। इसके अलावा फर्दर आप लोगों का कोई क्वेश्चन वगैरह है तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लें एंड इंशाल्लाह we will respond as much as we can. और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें भी हमें भी जो है वो दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।